तो pm modi अपने विदेश दौरे के इस कड़ी में आप देख सकते हैं कि Vatican City पहुंच गए हैं, जहां उनकी Pope Francis से मुलाकात होनी है। चार दिवसीय दौरा है pm modi का और G20 summit में शिरकत करने इटली पहुंचे हैं, लेकिन उससे पहले काफी व्यस्त कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम के तहत ये काफी अहम मुलाकात मानी जा रही है। Pope Francis, जिसे ईसाई धर्म में सबसे बड़े गुरु के तौर पर लिया जाता है, सबसे बड़ा धर्म गुरु उनको माना जाता है, यहां पर उनकी मुलाकात होगी। दोनों के बीच किस तरह से विचार आदान प्रदान होगा ये भी देखने वाली बात होगी। चार दिवसीय दौरा है। कल pm modi इटली पहुंचे थे, शानदार स्वागत उनका हुआ था। उसके बाद वो भारतीय मूल के लोगों से भी मिले और शाम के वक्त इटली के प्रधानमंत्री मारियो द्रागी से उनकी मुलाकात हुई और मारियो द्रागी ने जिस तरह से भारत में वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चल रहा है उसकी तारीफ भी की, ट्वीट किया था। और अब तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं Vatican City की, किस तरह से इटली में एक बार फिर नमो नमो की गूंज सुनाई दे रही है। चार दिवसीय ये दौरा है। पहला पड़ाव इटली है और इटली जहां पर pm modi G20 summit में शिरकत करेंगे। पहला सेशन होगा आज, उसमें pm modi पूरी दुनिया को G20 summit के जरिए क्या संदेश देते हैं ये देखने वाली बात होगी। लेकिन उससे पहले ये जो तस्वीरें सामने आ रही हैं ये भी काफी दिलचस्प हैं। Pope Francis से मिलने Vatican City पहुंचे हैं pm modi और देख सकते हैं किस तरह से उनका वहां पर स्वागत किया गया। तमाम बड़े अधिकारी वहां पर pm modi का स्वागत करते हुए नजर आ रहे हैं। काफी अहम ये दौरा माना जा रहा है pm modi का। 31 अक्टूबर तक pm modi इटली में ही रहेंगे। खास मकसद G20 summit में शिरकत करना है, दुनिया को संदेश देना है कि भारत किस तरह से जलवायु परिवर्तन को लेकर कदम उठा रहा है, किस तरह से भारत वैक्सीनेशन की मुहिम को आगे बढ़ा रहा है।
स्वागत करता हूं जेएनयू प्रशासन का, जिन्होंने।
इसके साथ जो दूसरे कार्यक्रम हैं उसमें भी pm modi शिरकत कर रहे हैं और उसी कड़ी के तहत आप देख सकते हैं कि pm modi Vatican City पहुंचे हुए हैं। Pope Francis से उनकी मुलाकात है। जो तस्वीरें सामने आएंगी वो भी बड़ी दिलचस्प होंगी। विचारों का आदान प्रदान, संस्कृतियों का मिलन यहाँ पे होने जा रहा है। उनके सबसे बड़े धर्मगुरु होते हैं Pope Francis. पूरी दुनिया उनको सम्मान की निगाह से देखती है और देश के प्रधानमंत्री narendra modi उनसे आज मुलाकात करने जा रहे हैं।
ये तस्वीरें हम आपको Vatican City के दिखा रहे हैं। PM modi कल इटली पहुंचे थे, शानदार स्वागत वहां पर उनका हुआ था और आज Vatican City में Pope Francis से उनकी ये अहम मुलाकात होने जा रही है। इटली के बाद pm modi का जो अगला पड़ाव होगा वो ब्रिटेन का होगा, जहां जलवायु परिवर्तन को लेकर सम्मेलन होने जा रहा है, उसमें pm modi शिरकत करेंगे। इसके अलावा कई अन्य देशों के जो अध्यक्ष हैं, राष्ट्राध्यक्ष, उनसे भी द्विपक्षीय वार्ता pm modi की होगी। लेकिन इस बीच ये एक धार्मिक मुलाकात कह सकते हैं, क्योंकि ईसाई धर्म में Pope Francis सबसे बड़ा, सबसे बड़े धर्मगुरु उनको माना जाता है और वहां पर पहुंच गए हैं। मुलाकात का सिलसिला लगभग वहां पर शुरू हो गया है। तस्वीरें जल्द ही बाहर आएंगी कि दोनों के बीच किस तरह की ये मुलाकात हुई, दोनों के बीच किस तरह से दो संस्कृतियों को लेकर विचारों का आदान प्रदान हुआ। G20 summit, जिसका पहला सेशन आज है, G20 summit, उसमें भी pm modi किस तरह का संदेश पूरी दुनिया को भारत की तरफ से देते हैं, ये भी अपने आप में देखने वाली बात होगी। इसके अलावा आज शाम रात 10 बजे के करीब इटली में सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन होगा। भारतीय मूल के लोग वहां पर कई शानदार प्रस्तुति पेश करेंगे। वहां पर भारतीय मूल के लोगों को क्या संदेश देते हैं, ये भी देखने वाली बात है, क्योंकि pm modi जब भी विदेशी यात्रा पर जाते हैं तो भारतीय मूल के लोगों से मिलते हैं, वहां पर उनको संबोधित करते हैं। यानी काफी व्यस्त कार्यक्रम इटली में pm modi का। कल ही pm modi रोम पहुंचे थे, तब से अब तक एक के बाद एक तमाम कार्यक्रमों में शिरकत करते हुए, और इसी कड़ी में pm modi Vatican City पहुंचे हैं Pope Francis से मिलने के लिए। अब देखना यह है कि ये मुलाकात कितनी दिलचस्प होती है, किस तरह से दो संस्कृतियों के बीच विचारों का आदान प्रदान होता है। Pope Francis, उनका निमंत्रण यहाँ पर pm modi को मिला था, जो अपने आप में बहुत खास होता है। और कल भी काफी दिलचस्प तस्वीरें देखने को मिली थी जब pm modi महात्मा गाँधी की मूर्ति पर पुष्प अर्पित कर रहे थे, श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे थे, तो वहां पर मौजूद भारतीय मूल के जो लोग थे उनसे उन्होंने बातचीत की। इसके अलावा pm modi का काफी व्यस्त कार्यक्रम है, कई देशों के राष्ट्र अध्यक्षों से उनकी मुलाकात होगी। इस दौरान इंडोनेशिया के जो राष्ट्र अध्यक्ष हैं उनके साथ भी उनकी मुलाकात आज होगी। इटली के प्रधानमंत्री मारियो द्रागी से उनकी मुलाकात हुई है। ये मुलाकात भी काफी अहम मानी जा रही है भारत और इटली के रिश्तों के लिए।
ये तस्वीरें देखिए। चलिए इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे वरिष्ठ सहयोगी अमिताभ का। अमिताभ, तस्वीरें हम देख रहे हैं, pm modi Pope Francis से मिलने Vatican City पहुंच गए हैं। काफी व्यस्त कार्यक्रम आज रहने वाला है, लेकिन सबकी निगाहें G20 summit पर। वहां से pm modi पूरी दुनिया को भारत की तरफ से क्या संदेश देंगे, ये देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल, G20 summit में आपको याद होगा, G20 के बाद कॉप 26 भी और G20 summit में दुनिया के 20 सबसे बड़े और मजबूत देश भाग लेते हैं, तो उसमें भाग लेने गए। लेकिन इस बीच Pope Francis से मिलना है, होलीनेस जो, जो, जो दुनिया भर के कैथोलिक के सबसे बड़े प्रीस्ट माने जाते हैं, इनसे मिलना प्रधानमंत्री ने एक बहुत बड़ा संदेश भी दिया है। और उसके साथ ही साथ प्रधानमंत्री मिलेंगे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वेटिकन के कार्डिनल पेट्रो पैरोलिन से। इन दोनों से मुलाकात प्रधानमंत्री की होने वाली है और खासकर पोप से मुलाकात ये काफी मायने रखती है, क्योंकि क्रिश्चियंस हैं, क्रिश्चियंस भारत में केरल से लेकर तमाम नॉर्थ ईस्ट के पूरे इलाके में क्रिश्चियन कैथोलिक्स बहुत ज्यादा हैं। तो एक, एक संदेश भी जाता है, एक संदेश जो दुनिया भर में एक जो माहौल कायम करने की कोशिश होती है कि माइनॉरिटी खतरे में है भारत में, लेकिन ये संदेश पोप से मिलना, पोप के साथ बातें करना और पोप के साथ संवाद करना, ये संदेश दुनिया भर को जाता है। ये तस्वीरें काफी कुछ संदेश भी दे रही होंगी दुनिया भर के देशों को कि प्रधानमंत्री भारत के प्रधानमंत्री हैं, जहां सब भारतीय हैं।
जी
तो ये मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा संदेश है मिलना, और खासकर जो असली बैठक है G20 summit और वहां के इटली के प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात, ये तमाम चीजें चल रही है। भारतीय समुदाय से भी मुलाकात की है, जो भी दिखाता है जहां भारतीयों का कितना सम्मान बढ़ा है, जिस तरह से भारत माता की जय के नारे रोम में लग रहे थे, मोदी मोदी के नारे लग रहे थे, तो मुझे लगता है कि जो आत्मसम्मान बढ़ा है भारतीयों का, जो जिस तरह से सरकार उभर कर आई है सामने पिछले 5-7 सालों में भारतीयों के सम्मान और और उनकी रक्षा के लिए, तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ा संदेश है। और खासकर रोम जाकर, वेटिकन जाकर मिलना ये वहां।
साफ तौर से, साफ तौर से भारत की जो संस्कृति है सर्वधर्म सर्वधर्म सद्भाव की, वो संदेश भी इन तस्वीरों के जरिए इटली से साफ तौर से नजर आ रहा है। शुक्रिया अमिताभ।
28 दिन के लंबे।